आपने अपनी समस्याओं को, आपने अपनी परेशानियों को, आपने अपनी चिंताओं को किसके आगे रखा है? प्रभु यीशु मसीह के आगे रखा है। जब प्रभु यीशु मसीह के आगे रखा है, फिर प्रार्थना के बाद या उसके बाद भी आप अपनी चिंताओं के विषय में बात क्यों कर रहे हैं? आप अपनी बीमारी के बारे में बात क्यों कर रहे हैं? आप तो ये कहिए कि प्रभु ने मुझे चंगाई दे दी है। प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम में आप सबको जय मसीह की। प्रभु आप सबको बहुतायत से आशीष दे, आमीन। हम पढ़ रहे हैं प्रकाशित वाक्य की पुस्तक के बारे में और प्रकाशित वाक्य के दूसरे खंड में है जहां 7 कलीसियाओं के नाम पत्र लिखा गया है। पिछले संदेश में हमने देखा था प्रकाशित वाक्य के 1 अध्याय के 4 पद में, जिसको हमने 2 भागों में बांटा था, और दूसरे भाग में हमने सीखा था एशिया के बारे में, हमने सीखा था जो है, जो था और जो आने वाला है। हमने सीखा था परमेश्वर की 7 आत्माओं के बारे में। आज हम सीखेंगे प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय के 5वें पद में। चलिए इस पद को पहले पढ़ लेते हैं, फिर उसके बारे में देखते हैं कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है। यहां लिखा हुआ है प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय उसका 5वां पद, और जो यीशु मसीह की ओर से जो विश्वास योग्य साक्षी और मरे हुओं में से जी उठने वालों में पहलौटा और पृथ्वी के राजाओं का हाकिम है, तुम्हें अनुग्रह और शांति मिलती रहे। यहां पर सबसे पहले जो प्रकाशित वाक्य 1 के 5 में आया है कि यीशु मसीह की ओर से, यानी ये पत्र जो है यीशु मसीह की ओर से लिखा गया। अब आप लोगों के दिमाग में एक बात हो सकती है, या जिसने पिछले संदेश को सुना होगा तो आपने ये उसमें सीखा होगा कि प्रभु यीशु मसीह की ओर से तो ये कहा गया है कि वो पत्र लिखा जा चुका है। देखिए प्रकाशित वाक्य 1 के 4 पद में जो लिखा ना, यूहन्ना की ओर से, यूहन्ना की ओर से मतलब जो एक लेखक के रूप में है, और दूसरा है जो है अर्थात पवित्र आत्मा का युग जो एक शिक्षक के रूप में कार्य करता है, और जो था परमेश्वर की ओर से जो एक सृष्टिकर्ता के रूप में आज भी कार्यशील है, और जो आने वाला है प्रभु यीशु मसीह की ओर से एक न्यायकर्ता के रूप में। अब इस बात को जो है समझना है कि प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय के 4 पद में जो है, जो प्रभु यीशु मसीह की ओर से कहा गया है उसका अर्थ क्या है, और प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय के 5 पद में जो यीशु मसीह की ओर से फिर से कहा जा रहा है उसका मतलब क्या है। देखिए सबसे पहली बात क्या है कि हम बहुत प्रकाशित वाक्य की पुस्तक पे बहुत छोटी सी छोटी बातों पे हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। मैं आपको ऐसे ही प्रकाशित वाक्य में बताता चला जाऊं तो मेरे ख्याल से बहुत सी बातें छूट जाती हैं और प्रकाशित वाक्य की पुस्तक से हम इंसाफ नहीं कर पाते हैं। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, इसलिए मैं कोई जल्दीबाजी नहीं कर रहा हूं प्रकाशित वाक्य को की पुस्तक के बारे में बताने के लिए या सिखाने के लिए, क्योंकि ऐसा परमेश्वर का आत्मा अगुवाई नहीं करता है, मुझे नहीं कहता है कि मैं बहुत जल्दी या बहुत फास्ट तरीके से प्रकाशित वाक्य की पुस्तक को बताता चलूं। परमेश्वर का आत्मा ये सिखाता कि छोटी सी छोटी बातों पर भी हम ध्यान करें। जब आप परमेश्वर के वचन को पढ़ेंगे, मत्ती 5 अध्याय उसका 17 और 18 पद पढ़ेंगे, तो वहां यीशु मसीह कहता है कि मैं व्यवस्था और भविष्यवक्ताओं की पुस्तक को लोप करने नहीं आया हूं, बल्कि उसे पूरा करने आया हूं। और वहां पर एक बात जो लिखी है जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब तक व्यवस्था से एक एक मात्रा, एक एक बिंदु पूरा नहीं हो जाएगा, तब तक जो है आकाश पृथ्वी जो है टलेगा नहीं। इसका मतलब क्या है कि जब व्यवस्था के बारे में ये बात हो रही है तो प्रकाशित वाक्य की पुस्तक जो अंत समय की पुस्तक है और जो यीशु मसीह के दूसरे आगमन के बारे में बिल्कुल नजदीकी से हमें बताती है, तो उसके बारे में कितना हमें जानने की आवश्यकता है। इसलिए इन बातों को, छोटी छोटी बातों को आपके सामने रख रहे हैं ताकि हम और आप सीख सकें और प्रभु यीशु मसीह के उन भेदों को, उन गुण को, गुण बातों को बहुत अच्छे से समझ सकें। जी हाँ, जो प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय के 4 पद में जो लिखा हुआ है कि जो आने वाला है, जो आने वाले का मतलब अर्थात यीशु मसीह जो न्यायकर्ता के रूप में आने वाला है, नंबर 1 बात जो यीशु मसीह के दूसरे आगमन को दर्शाता है। और दूसरी चीज वो दुल्हे के रूप में आने वाला है कि अपनी दुल्हन को लेने आ रहा है। ये उसका जो है भविष्य के बारे में बातचीत है जो प्रभु यीशु मसीह के पोस्ट को या प्रभु यीशु मसीह के हर चीज को दर्शाई जा रही है। परंतु यहाँ पर जो प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय के 5 पद में जो लिखा हुआ है, यहाँ पर जो प्रभु यीशु मसीह की ओर से, प्रभु यीशु मसीह की ओर से जो बात यहाँ पर कही गई है कि प्रभु यीशु मसीह की ओर से, यानी इस समय जो प्रभु यीशु मसीह की उपस्थिति है 3 चीजों में है। 3 बातें जो यहां पर हैं वो मैं आपको 3 बातें बताना चाहता हूं। सबसे पहली बात क्या है? विश्वास योग्य साक्षी। अब ये पत्र जो लिखा जा रहा है किसकी ओर से लिखा जा रहा है कि जो विश्वास योग्य साक्षी है, अर्थात यीशु मसीह के चरित्र के बारे में, कि आप उसके चरित्र को समझें कि वो विश्वास योग्य साक्षी है, जो कोई उस पर विश्वास करता है वो बहुत सही करता है उसके ऊपर विश्वास। उसने बहुत अच्छा निर्णय अपने जीवन में लिया है यीशु मसीह पर विश्वास रखने का। दूसरी बात है कि मरे हुओं में से जी उठने वालों में जो पहलौटा है, ये वो पत्र लिख रहा है। जी हाँ, वहां पर कौन लिख रहा है? प्रकाशित वाक्य 1:4 में, 1:4 में वो लिख रहा है जो आने वाला है। परंतु यहां पर जो इस समय प्रेजेंट है और हमें गाइड करता है, हमें समझाता है, जिस पे हम विश्वास कर रहे हैं, जो मुर्दों में से जी उठा है, उसके बारे में बातचीत हो रही है। तीसरा पॉइंट है पृथ्वी के राजाओं का हाकिम। हाकिम का मतलब होता है शासक, यानी पृथ्वी के राजाओं के ऊपर जो शासन कर रहा है या आज भी करता है और आने वाले समय में भी वो पूर्ण रूप से उन पे शासन करेगा, उसके बारे में है। यहां पर देखिए 3 बातें हैं प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय के 5 पद में, मगर हम आज एक ही बात को लेकर चलेंगे और इसके बाद दूसरा भाग, फिर तीसरा भाग जो है, इसमें जो है 3 भाग जो है प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय के 5 पद को लेकर चलेंगे, ताकि आप लोग अच्छे से प्रकाशित वाक्य के उन भेदों को समझ सकें। पहला जो भाग है विश्वास योग्य साक्षी। हम विश्वास योग्य साक्षी के बारे में बातचीत करते हैं। प्रभु यीशु मसीह विश्वास योग्य साक्षी है और वो अपने बारे में परमेश्वर का वचन यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह के बारे में वर्णन कर रहा है, परंतु आज थोड़ी देर के लिए हम लोग अपने आप को भी उसमें रखते हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि हम प्रभु यीशु मसीह पर पूर्ण रूप से विश्वास करते हैं, हमारा विश्वास दृढ़ है और हम अपने विश्वास में अडिग हैं, हमारे विश्वास को कोई तहस नहस नहीं कर सकता है, हमारे विश्वास को कोई बदल नहीं सकता। देखिए, बहुत अच्छी बात है अगर प्रभु यीशु मसीह में किसी का ऐसा विश्वास है, मैं क्रिटिसाइज नहीं करना चाहता उसके विश्वास को लेकर, मगर बहुत अच्छी बात है। मगर एक बात ध्यान दीजिएगा, अब वो बात क्या है, वो ये महत्वपूर्ण बात है, जरा इसको समझिएगा और फिर मुझे अपने आप से सवाल कीजिएगा कि आखिर प्रभु यीशु मसीह ने ऐसा क्यों कहा। जी हाँ, मेरे साथ निकाल सकते हैं लूका 18 अध्याय और उसका 8वां पद, बड़ा ध्यान से सुनिएगा। लूका 18 अध्याय उसका 8वां पद, मैं तुमसे कहता हूं वह तुरंत उनका न्याय चुकाएगा, तो भी मनुष्य का पुत्र जब आएगा तो क्या वह पृथ्वी पर विश्वास पाएगा? बड़ी एक ऐसा सवाल प्रभु यीशु मसीह ने जो है वो क्या है, क्या कहा है कि मनुष्य का पुत्र, यानी अर्थात प्रभु यीशु मसीह अपने दूसरे आगमन के बारे में बात कर रहा है कि जब मैं इस पृथ्वी पर आऊंगा, अपने लोगों को लेने आऊंगा, तो एक चीज कह रहा है, तो क्या वो पृथ्वी पर विश्वास पाएगा? ये किसके लिए कह रहा है? ये मेरे और आपके लिए कह रहा है। आखिर प्रभु यीशु मसीह को संदेह क्यों है हमारे विश्वास के ऊपर? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सीधा सीधा सा यहां जो विश्वास योग्य साक्षी की बात आ रही है वह हमारे और आपके लिए नहीं आ रही है। कहीं ना कहीं प्रभु यीशु मसीह को हमारे और आपके विश्वास को लेकर संदेह होता है। देखिए, संदेह कैसे होता है, मैं आपको <laughs> बताना चाहता हूं, आप लोग माइंड मत करिएगा। बहुत से लोग प्रार्थना करते हैं, देखिए अब मैं संदेह की बात करूं, बहुत से लोग प्रार्थना करते हैं, अपने बीमारियों को यीशु मसीह के आगे रख देते हैं, अपने दुख और तकलीफों को यीशु मसीह के आगे रख देते हैं और कहते हैं प्रभु हम विश्वास करते हैं कि तू पूरा करता है। मान लीजिए, सपोज कीजिए किसी बीमारी के लिए मैं प्रार्थना कर रहा हूं, किसी भी परिवार में पास्टर साहब प्रार्थना कीजिए, मैं प्रार्थना कर रहा हूं प्रभु यीशु मसीह इस बहन को या इस भाई को तेरे हाथ में रखता हूं और यीशु मसीह नासरी के नाम से इनको यीशु मसीह नासरी के नाम से तू चंगाई दे। प्यारे प्रभु तूने कहा जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे तुम वो पा लोगे। प्यारे प्रभु हमने तेरे नाम से मांग लिया है, तूने इस बहन को चंगाई दे दी, तूने इस भाई को चंगाई दे दी है, हम तेरा धन्यवाद करते हैं, आमीन। जब इस तरीके की प्रार्थना करते हैं, मैंने बहुत से परिवारों में देखा है, प्रार्थना के बाद आमीन हो गई, प्रभु यीशु मसीह के पास रख दिया, सब कुछ हो गया। अरे पास्टर साहब बताइए, कोई डॉक्टर बताइए कोई अच्छा, और ये बीमार है, बहुत पैसा लग गया, ये वो, उन बातों के लिए चिंता करने लगते। क्यों चिंता कर रहे हो? इसका मतलब जब आपने प्रभु यीशु मसीह के आगे जो बात रखी है वो पूर्ण विश्वास के साथ नहीं रखी। पतरस क्या था? पतरस क्यों डूबने लगा? पतरस किस लिए डूबने लगा? जब पतरस ने यीशु मसीह को पानी पे चलते हुए देखा तो उसने आग्रह किया, हे प्रभु क्या मैं भी आ सकता हूं? प्रभु ने कहा आ जा। देखिए पानी पे चलना एक बहुत बड़ी बात है। प्रभु ने कहा आ जा, परंतु जब वो पतरस पानी पे चल के आया, आप मत्ती 14 अध्याय पढ़ लीजिएगा, उसके अंदर है, जब वो चलता हुआ आया तो वो हवा का रुख देख के डर गया, और हवा का रुख देख के डर गया और वो क्या होने लगा, वो डूबने लगा। क्यों डर गया? क्योंकि उसके मन में ये संदेह समाया, भाई सामने कौन है, कौन खड़ा है सामने तुम्हारे? प्रभु यीशु मसीह खड़ा है। आपने अपनी समस्याओं को, आपने अपनी परेशानियों को, आपने अपनी चिंताओं को किसके आगे रखा है? प्रभु यीशु मसीह के आगे रखा है। जब प्रभु यीशु मसीह के आगे रखा है, फिर प्रार्थना के बाद या उसके बाद भी आप अपनी चिंताओं के विषय में बात क्यों कर रहे हैं? आप अपनी बीमारी के बारे में बात क्यों कर रहे हैं? आप तो ये कहिए कि प्रभु ने मुझे चंगाई दे दी है, प्रभु, क्योंकि मैंने अपने जिस प्रभु से मांगा है वो चंगा करने वाला परमेश्वर है। मैंने अपनी चिंताएं प्रभु को सौंप दी है। वो कहता है अपनी चिंताएं मुझे सौंप दो, तुम ये चिंता मत करो किसी बात की। और उसके बाद भी हम चिंता कर रहे हैं तो हम कहां से विश्वास योग्य साक्षी हो जाएंगे? कैसे हमारा विश्वास बढ़ेगा? और यीशु मसीह यही चाहता है कि जैसे वो विश्वास योग्य साक्षी है वैसे ही मैं और आप भी विश्वास योग्य साक्षी बने। यहां बहुत महत्वपूर्ण बात है। देखिए सबसे बड़ी बात क्या है, वो विश्वास योग्य साक्षी कब तक रहा, ये समझने की बात है कि विश्वास योग्य साक्षी ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ उसने जिया, जीवन जिया और वो जब तक हमारे बीच में रहा वो विश्वास योग्य साक्षी रहा। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, फिलिप्पियों 2 अध्याय उसका 7 और 8 पद है, बड़ा ध्यान दीजिएगा। पहले मैं 7 पद पढ़ रहा हूं फिलिप्पियों 2 का। वरन अपने आप को ऐसा शून्य कर दिया और दास का स्वरूप धारण किया और मनुष्य की समानता में हो गया। 8वां पद, और मनुष्य के रूप में प्रकट होकर अपने आप को दीन किया और यहां तक आज्ञाकारी रहा कि मृत्यु, हां क्रूस की मृत्यु भी सह ली। अब यहां पर देखिए कुछ बातें हैं। पहला, शून्य यानी ईश्वर होकर, सामर्थी होकर भी उसने अपने आप को कुछ नहीं समझा कि वो कुछ नहीं है। और दास यानी परमेश्वर का पुत्र होकर भी दास यानी क्या कहते हैं, नौकर का सा जीवन उसने जिया। मनुष्य यानी जो परमेश्वर था वो मनुष्य रूप में प्रकट होकर आया, दीन, यानी वो दीन बना रहा। लोगों की बुराई का जवाब वो बुराई से नहीं देता था, और आज्ञाकारी अपनी आखिरी सांस तक सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर का आज्ञाकारी रहा। हम लोग क्या हैं? हम लोग चाहे वो पास्टर्स हो चाहे कोई हो, हम लोग अपने आप को शून्य नहीं करते हैं। हम लोग समझते हैं कि हम कुछ हैं, हमारे अंदर कोई क्वालिटी है, हमारे अंदर कोई बात है। जरा सा हमें पोस्ट मिल जाए तो उसका पोस्ट का घमंड हो जाता है, जरा सा कुछ पैसा ज्यादा आ जाए तो उसका घमंड आ जाता है। हम अपने आप को पता नहीं बहुत कुछ समझने लगते हैं। देखिए, अगर हम प्रभु यीशु मसीह के एक विश्वास योग्य साक्षी में सम्मिलित होना चाहते हैं, क्योंकि देखिए हम प्रभु यीशु मसीह के भाई हैं, बिल्कुल सही बात है। और जब प्रभु यीशु मसीह के भाई हैं, प्रभु यीशु मसीह की दुल्हन में शामिल होते हैं, तो प्रभु यीशु मसीह की दुल्हन को उसके समान विश्वास योग्य साक्षी बनना जरूरी है। और यदि नहीं बनते हैं तो ये समझ लीजिए कि हम उस दुल्हन में सम्मिलित नहीं है, हम प्रभु के प्रजा में सम्मिलित नहीं है, हम प्रभु के राज के भागीदार नहीं है। इसलिए सबसे पहले जब हमारे प्रभु यीशु मसीह ने, जो स्वर्ग और पृथ्वी का सृष्टि करता है, जो राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु है, जब उसने अपने आप को शून्य कर लिया, उसने अपने आप को दीन बना लिया, वो नम्र हो गया, वो झुक गया और गाली का जवाब गाली से नहीं, बुराई का जवाब बुराई से नहीं देता था, तो हमें भी ऐसे, जब हम अपने आप को शून्य कर लेते हैं, जब हम अपने आप को दीन और नम्र कर लेते हैं, जब हम बुराई का बदला बुराई से नहीं लेते हैं, तो हम विश्वास योग्य साक्षी होते हैं। और जब हम विश्वास योग्य साक्षी, ये क्वालिटी, ये बातें हमारे अंदर आ जाती हैं, उसके बाद जब हम अपनी प्रॉब्लम्स या अपनी समस्याएं या अपनी बीमारी यीशु मसीह के आगे रखते हैं और फिर प्रार्थना करते हैं, तो वह हमारी सुन लेता है। क्यों सुन लेता है? क्योंकि अब हमारे अंदर संदेह वाली बात नहीं रही है। अब हम उस अंधकार में डूबते नहीं हैं, उन बीमारियों में नहीं डूबते, उस कर्ज में नहीं डूबते जैसे पतरस डूबने लगा था। ऐसे ही हम अपनी बीमारी, अपने कर्ज में, अपने और उन अंधकार में या शैतान की शक्तियों में और उस अंधकार में डूबते नहीं है। क्योंकि क्या होता है, हम वैसे ही प्रभु के समान, जैसे प्रभु पानी पे चलता हुआ है ना, ऐसे ही हम भी अपने ऊपर ही ऊपर अपनी बुराइयों पर, अपनी चिंताओं पर चलते हुए पार कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि हम प्रभु यीशु मसीह के विश्वास योग्य साक्षी बन जाते हैं। और यहाँ जो है प्रभु यीशु मसीह का विश्वास योग्य साक्षी का प्रगटीकरण जो है वो दिखाया जा रहा है। आप जानते हैं कुलुस्सियों 1 अध्याय उसका जब 15वां पद पढ़ेंगे, ध्यान दीजिएगा कि प्रभु यीशु मसीह क्या था और हम अपने आप को क्या समझ रहे हैं, और वो अपने आप को कुछ नहीं समझ रहा, शून्य था। मैं आपको ये पॉइंट जरूर बताना चाहूंगा। कुलुस्सियों 1:15, वह तो आदर्श है, परमेश्वर का प्रतिरूप और सारी सृष्टि में पहलौठा था। देखिए वो क्या था?
आदर्श है, जो परमेश्वर दिखाई नहीं देता है, जिससे परमेश्वर को जिसने कभी भी नहीं देखा, उस परमेश्वर का प्रतिरूप था, उस परमेश्वर का रूप था। देखिए वो रूप छोड़कर, वो स्वर्गीय सिंहासन को त्याग कर क्या था, वो इस पृथ्वी पर आया और उसने अपने आप को कुछ नहीं समझा, जबकि वो तो बहुत कुछ था, वो तो बहुत बड़ा इंसानी रूप में बहुत बड़ा व्यक्ति था, ईश्वरीय रूप में वो तो बहुत ही बड़ा है कि सारी सृष्टि का मालिक वो है। सारी सृष्टि का मालिक होने के बाद भी उसके अंदर घमंड नहीं, मगर हमारे अंदर जरा सी बात पे घमंड आ जाता है। आज हमारे पास फोर व्हीलर आ जाए तो घमंड आ जाएगा, हमारे पास मोटरसाइकिल अच्छी वाली आ जाए तो घमंड आ जाएगा, जरा सा हमारी हेल्थ अच्छी हो जाए तो घमंड आ जाएगा, हम खूबसूरत दिखने लगते हैं तो हमें घमंड आ जाता है, और हम कुछ पोस्ट मिल जाती है तो हमें घमंड आ जाता है। जरा जरा सी बातों पे घमंड आ जाता है और हम अपने आप को पता नहीं क्या समझने लगते हैं, पृथ्वी से 2 फुट ऊंचा चलने लगते हैं, फिर हम हमारे पैर जो हैं जमीन पे नहीं टिकते हैं। और यही कारण होता है कि हम प्रभु यीशु मसीह से और प्रभु यीशु मसीह की बातों से बहुत दूर हो जाते हैं। और फिर क्या करते हैं, जब हमारी समस्याएं हल नहीं होती है तो हम दोष फिर प्रभु यीशु मसीह को देने लगते हैं, यार हमारी प्रार्थना नहीं सुनता है, इतनी प्रार्थना कर रहे हैं, यह है वो है फलाना है ढिमाका, बहुत सी बातें कहने लगते हैं। और यहाँ पर हम पूरी तरीके से गलत होते हैं। क्या लिखा है? केवल परमेश्वर सब बातों में क्या है, विश्वास योग्य साक्षी है। देखिए परमेश्वर के बारे में एक बात कही गई है कि वो विश्वास योग्य क्या है, विश्वास योग्य साक्षी है। यहाँ लिखा है यिर्मयाह 42:5, तब उन्होंने यिर्मयाह से कहा, यदि तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे द्वारा हमारे पास कोई वचन पहुंचाए और हम उसके अनुसार ना करें तो यहोवा हमारे बीच में सच्चा और विश्वास योग्य साक्षी ठहरे। क्या लिखा? यहोवा जो है, परमेश्वर जो है, और यीशु मसीह वो उसी परमेश्वर का प्रतिरूप है, और इसलिए वो क्या है, विश्वास योग्य साक्षी है। और इसलिए प्रभु यीशु मसीह को विश्वास योग्य साक्षी कहा गया है। और वही प्रकाशित वाक्य 1:5 पद में जो विश्वास योग्य साक्षी कहा गया है वो प्रभु यीशु मसीह। कि वो पत्र किसको भेज रहा है? 7 कलीसियाओं के नाम। 7 कलीसियाओं के नाम पत्र कौन भेज रहा है? जो विश्वास योग्य साक्षी है, जिस पे आप दृढ़ पूर्वक विश्वास कर सकते हैं, और आपके अगर आपने उसके ऊपर विश्वास करा है तो वह आपके विश्वास को ठेस नहीं लगने देता है, आपके विश्वास को गिरने नहीं देता है, आपके विश्वास को नाश नहीं होने देता है, आपके विश्वास को नष्ट नहीं होने देता है, क्योंकि वो विश्वास योग्य साक्षी यानी एक सच्चा गवाह है और जो हमारे लिए काम करता है। फिर लिखा है ना, जब आप फिलिप्पियों 2 अध्याय उसका 5 पद पढ़ेंगे, वहां लिखा हुआ है कि जैसा यीशु मसीह का स्वभाव था, फिलिप्पियों 2 अध्याय 5 पद पढ़ लीजिएगा, कि जैसा यीशु मसीह का स्वभाव था वैसे ही तुम्हारा भी स्वभाव होना चाहिए। उसका स्वभाव कैसा था? वो गाली देकर गाली नहीं देता था, वो झूठ नहीं बोलता था, वो फरेब नहीं करता था, उसके अंदर छल कपट की बातें नहीं थी, उसके अंदर किसी भी प्रकार की बुराई की बातें नहीं थी। वो मनुष्य होकर उसने परमेश्वर पर संपूर्ण रूप से दृढ़ विश्वास किया। यही हमारे अंदर, हमारे अंदर भी छल कपट की बातें और बुराई की बातें नहीं होना चाहिए, जो परमेश्वर का वचन जो है वो बताता है, जिसके बारे में लिखा है। और वो लिखा है प्रकाशित वाक्य 1:4 में यीशु मसीह के बारे में है कि जो आने वाला है, पद 4 में दूसरे आगमन के बारे में जो है परमेश्वर बताता है। और यहाँ पर जो है ये तीन जो बातें परमेश्वर का वचन बता रहा है कि वो विश्वास योग्य क्या है, विश्वास योग्य साक्षी है। और उस विश्वास योग्य साक्षी के बारे में क्या है कि जो आने वाला है वो न्यायकर्ता के रूप में आएगा। जब वो विश्वास योग्य साक्षी न्यायकर्ता के रूप में आएगा तब क्या कह रहा है, क्या कह रहा है कि वो पृथ्वी पर विश्वास पाएगा। क्या हमारे अंदर वो विश्वास पाएगा? क्या हमारे अंदर वो है? आखिर यीशु मसीह को ये संदेह हो क्यों रहा है? क्यों उसने ये संदेह किया? ये बहुत बड़ा प्रश्न है। एक प्रश्न छोड़ा है प्रभु यीशु मसीह ने, और वो प्रश्न मेरे और आपके लिए है, और खास तौर से जो कहते हैं कि हम बहुत दृढ़ विश्वास करते हैं उनके लिए। मेरे प्यारे भाई बहनों, समझे इस बात, आखिर प्रभु यीशु मसीह को क्यों डाउट हुआ, क्यों उसने हमारे विश्वास पर संदेह किया? कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो कमी होगी। और वो कमी क्या होती है? क्योंकि हम लोग अपने आप को परमेश्वर के वचन में या परमेश्वर की जो भी बातें हम कर रहे होते हैं, मान लीजिए हम आराधना कर रहे हैं, हम मसीही गाने गा रहे हैं, हम बाइबल पढ़ रहे हैं, हम प्रार्थना कर रहे हैं, हम रेगुलर चर्च जा रहे हैं, हम अपना दसवांश दे रहे हैं, हम पास्टर को सपोर्ट कर रहे हैं, हम चर्च को सपोर्ट कर रहे हैं, ये सब बातें करके हम सोचते हैं कि हम बहुत बड़ा जो है धर्म का काम कर रहे हैं और हमसे बड़ा विश्वासी कोई नहीं। मगर यहां पर एक चीज की कमी हो, परमेश्वर का वचन ये कहता है कि तू वचन का सुनने वाला ना हो बल्कि वचन पे चलने वाला भी हो। आप जानते हैं रोमियो 10:17 में क्या लिखा हुआ है? क्या लिखा है? सो विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है। क्या हमारा विश्वास किस पे होना चाहिए? अगर हम यीशु मसीह के समान विश्वास योग्य साक्षी बनना चाहते हैं तो वचन के ऊपर पूरी तरीके से हमारा ध्यान होना चाहिए, वचन की एक एक बात पर, और हमारा स्वभाव जो है प्रभु यीशु मसीह की तरह होना चाहिए। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मैं एक दो पद और पढ़ाऊंगा फिर खत्म करूंगा। यूहन्ना 10 अध्याय उसके 34 पद में लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, यूहन्ना 10 के 34 में यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, क्या तुम्हारी व्यवस्था में यह नहीं लिखा कि मैंने कहा तुम ईश्वर हो? देखिए कितनी बड़ी बात है, हम ईश्वर की पदवी हमें दी है कि तुम ईश्वर हो। और यही बात जो है, जब आप भजन संहिता 82 का 6 पद पढ़ेंगे तो वहां पर भी यही बात लिखी, मैंने कहा था तुम ईश्वर हो और सब के सब परम प्रधान के पुत्र हो। जब मैं और आप भी देखिए, प्रभु यीशु मसीह पहलौठा पुत्र है और हम सब भी परम प्रधान के पुत्र हैं। जब हम सब परम प्रधान के पुत्र हैं तो हम सबको यीशु मसीह के समान विश्वास योग्य साक्षी बनना है। किसका बनना है?
प्रभु यीशु मसीह किसका साक्षी बना? प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर की उन हर बातों का साक्षी बना जो परमेश्वर ने अपने वचन में या इस दुनिया में कही हैं या भेजी हैं या दिखाई देती हैं। हमें भी प्रभु यीशु मसीह का और प्रभु यीशु मसीह के वचन का और परमेश्वर की हर बात का साक्षी बनना है। नहीं, परमेश्वर जो है वो उसका आत्मा जो है उसके आत्मा का साक्षी बनना हमारे जीवन में काम करता है, हमारे जीवन में कार्य कर रहा है। जैसा हम लोग प्रभु यीशु मसीह को अपना भाई भी कहते हैं, अपना दोस्त भी कहते हैं, अपना प्रभु भी कहते हैं, अपना परमेश्वर भी कहते हैं और अपना बहुत कुछ मतलब उसको हम लोग मानते हैं। आप जो कुछ भी मानते हैं, बस एक बात ध्यान रखिए, जैसा हमारा प्रभु यीशु मसीह विश्वास योग्य साक्षी है और वो किसी के विश्वास को टूटने नहीं देता है, किसी के विश्वास को नष्ट नहीं होने देता है, ऐसे ही मुझे और आपको भी चाहिए कि हम अपने विश्वास को खत्म ना होने दें और प्रभु यीशु मसीह को हमारे विश्वास के ऊपर गर्व रहे, घमंड रहे और वो विश्वास करे, हाँ ये मेरा बेटा है, ये मेरी बेटी है, चुना हुआ। जैसे उसने अय्यूब पे विश्वास करा। मैं चलते चलते यही बात कहूंगा, अय्यूब पे क्यों विश्वास करा? वो बड़े गर्व के साथ कहता है, शैतान जब उसके पास पहुंचता है, अय्यूब 1-2 अध्याय को पढ़ लीजिएगा कि तूने मेरे दास अय्यूब को देखा, और वो क्यों कहता है, बड़े गर्व के साथ कहता है तूने मेरे दास अय्यूब को देखा। आज परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ऐसे कहे, अरे तूने मेरी इस बेटी को देखा है, आपका नाम लेकर कहे, तूने मेरे इस बेटे को देखा है, आपका नाम लेकर कहे। यहाँ क्योंकि परमेश्वर का वचन जब यशायाह की पुस्तक को पढ़ेंगे वो कहता है कि मैंने तुम्हें नाम लेकर, हमारा नाम लेकर कहे कि ये बेटी जो है, ये बेटा जो है मेरा, ये विश्वास योग्य साक्षी है मेरा। उसे गर्व होना चाहिए हमारे और आपके विश्वास के ऊपर, जैसे परमेश्वर को अपने पुत्र के ऊपर, अपने इकलौते पुत्र के ऊपर, और जैसे हमें भी अपने प्रभु यीशु मसीह के विश्वास योग्य साक्षी होने पर गर्व है कि वो ही हमारा एक विश्वास मात्र प्रभु है, तो प्रभु को भी हमारे विश्वास के ऊपर होना चाहिए। मेरे प्यारे भाई बहनों, देखेंगे दूसरे पॉइंट के बारे में। बस प्रभु के विश्वास योग्य साक्षी बनने की तैयारी में लगे रहिए। जब प्रभु यीशु मसीह आए तो इसी विश्वास की साक्षी के साथ हमें अपने राज में लेना। प्रभु इस वचन के द्वारा हम सबको आशीष। आमीन।